तो हेलो फ्रेंड्स, फिर से एक नई वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में फिर से हम लेकर के आए हैं Crash Course - Science का पार्ट नंबर सिक्स है, सिक्स हो गया दोस्तों, सॉरी पार्ट नंबर सेवन है। इससे पहले मैंने छः पार्ट बता रखा है दोस्तों, और सबका Pdf मैं बिल्कुल फ्री में दे रहा हूँ। कहाँ पे दे रहा हूँ, कैसे मिलेगा आपको, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, टेलीग्राम का लिंक है, व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है, उसको ज्वाइन कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। वहाँ पर आपको जो है ना Pdf बिल्कुल फ्री में मिलेगा। छः का छः पार्ट मैं आप लोगों को वीडियो में भे-, ग्रुप में भेज दिया हूँ और ये सातवां पार्ट भी आज इस वीडियो को बनाने के बाद भेज दूँगा। इस वीडियो को करने से आपके क्या फ़ायदे हैं वो समझिए। Crash Course के Science कर लेने से आपका Science में जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं ना, आपके एग्जाम में टोटल का टोटल ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को मिलेगा इसी वीडियो से, यानी इसी सीरीज से। टोटल मैं आप लोगों को बारह सीरीज बताऊंगा। अगर ये बारह सीरीज आप लोग कर लेते हैं ना तो दोस्तों आपके Science में आपको अच्छे नंबर लाने से कोई नहीं रोक सकता है। या दोस्तों फाइनल रिवीजन क्लास मैं करा रहा हूं आप लोगों को। यह Science का फाइनल रिवीजन क्लास है जो कि क्लास 10th के लिए है। न्यू पैटर्न पर, ncert न्यू पैटर्न पर आधारित है और इससे आपको दो फायदे मिलने वाले हैं दोस्तों। क्वेश्चन बैंक का जो है ना, जितने भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं वो भी मैं कवर कर रहा हूं आपको। क्वेश्चन बैंक का सारा का सारा क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा इसी बारह सीरीज से Science का दोस्तों, ठीक है। और एक बहुत बड़ी खुशखबरी मैं आप लोगों को लिए बता दूं, आप लोगों के लिए बता दूं कि दोस्तों कल सुबह छः बजे से, कल सुबह छः बजे से आपको लगातार जो है ना मैथ का सब्जेक्टिव क्वेश्चन और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर वाइज मैं आप लोगों को दे रहा हूं, ताकि आपके आने वाले एग्जाम में मैथ में जितने भी सारे क्वेश्चन चैप्टर से पूछे जा सकते हैं और पूछने की इस बार बहुत बड़ी संभावना है, वो सारा क्वेश्चन मैं आप लोगों को सब्जेक्टिव क्वेश्चन और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन डिस्कशन करूंगा और साथ में उसका Pdf बिल्कुल फ्री मिल जाएगा। तो कल सुबह के छः बजे वीडियो आप देखना नहीं भूलिएगा। अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि सारे दोस्त लोग भी सुबह में छः बजे से इस वीडियो को देख पाएँ। कल से रोजाना आप लोगों को वीडियो मिलेगा दोस्तों, ठीक है। चैप्टर वाइज मिलेगा कि चैप्टर एक में कितने क्वेश्चन, किस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, कौन सा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है, चैप्टर वाइज पूरा आपको मिलेगा। तो चलिए बिना देरी किए हुए इस वीडियो को शानदार तरीका से शुरुआत कर देते हैं। बट उससे पहले यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब मत कीजिए। जब आपको इस वीडियो से आपको अगर सुविधा मिलेगा, आपको लगेगा कि इस वीडियो से आपको फ़ायदा हो रहा है, तभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अच्छा सा कमेंट करके लाइक जरूर करिएगा दोस्तों। तो चलिए पहले क्वेश्चन की ओर आगाज करते हैं हम लोग। पहला क्वेश्चन देखिए कुछ इस प्रकार से दिया गया है, कूटपाद किसमें पाया जाता है? कूटपाद किसमें पाया जाता है? तो अमीबा में पाया जाता है। इस तरह का क्वेश्चन ध्यान से देख लीजिए क्योंकि मैं वीडियो में उस क्वेश्चन के बारे में समझाता भी हूं, इसलिए आप Pdf के चक्कर में ना रहें। पहले इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देख लें, स्किप ना करें और उसके बाद आप Pdf पर जाकर इसे अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। जो आता है वो अच्छी बात है, जो नहीं आता उसको अच्छे से कवर कर लीजिएगा। प्रकाश संश्लेषण होता है दोस्तों, प्रकाश संश्लेषण जो है ना होता है, कहाँ होता है, दिन में कि रात में होता है? तो मैं आपको बता दूं प्रकाश संश्लेषण केवल दिन में होता है। देखिए किस तरह के आसान क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में और आपको पता रहता है लेकिन आप जवाब नहीं दे पाते हैं दोस्तों। तीसरा नंबर क्वेश्चन है, क्लोरोफिल वर्णक का रंग है तो हरा होता है। क्लोरोफिल कहाँ होता है? तो पत्तियों में होता है। क्लोरोफिल के कारण ही पत्तियों का रंग हरा होता है दोस्तों। अगर क्लोरोफिल जिसमें नहीं होगा वह पत्ती हरा नहीं होगा। जिस तरह से हीमोग्लोबिन के कारण ब्लड का रंग लाल होता है, ठीक उसी तरह से पत्ती का जो हरा रंग होता है ना वह आपको क्लोरोफिल के कारण होता है। चौथा नंबर क्वेश्चन है, रक्त में आयरन की कमी से आपको एनीमिया हो जाता है और इंसुलिन की कमी से आपको घेघा रोग या मधुमेह रोग हो जाता है। सॉरी दोस्तों, क्या रोग होता है? मधुमेह रोग, जिसे डायबिटीज़ कहते हैं, इंसुलिन की कमी से दोस्तों। पाँच नंबर क्वेश्चन ये है कि ऑक्सीन है, ऑक्सीन है क्या है? तो पादप हार्मोन है। आपको दे देगा आपको एग्जाम में कि चार पादप हार्मोन का नाम बताएं, तो ये ऑक्सीन जो है ना उस पादप हार्मोन में से एक नाम है। उसके बाद एब्सिसिक एसिड हो गया दूसरा नंबर पे, तीसरा नंबर पे जिब्रेलिन हो गया, चौथा नंबर पे आपको साइटोकाइनिन हो गया, जो कि आपके क्वेश्चन बैंक में पूछा गया क्वेश्चन है, जो मैंने आपको पादप हार्मोन के बारे में बताया। चार पादप हार्मोन के नाम अगर नहीं समझे हैं तो एक बार पीछे बैक करिए और फिर से समझिए। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, मनुष्य में वृक्क जो है ना वह संबंधित है, किससे संबंधित होता है? तो उत्सर्जन से संबंधित होता है। मनुष्य में वृक्क संबंधित होता है उत्सर्जन से। सिक्स नंबर क्वेश्चन जो है ना बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। सात नंबर क्वेश्चन काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, इसलिए इस क्वेश्चन को तो आपको आना ही चाहिए। स्वपोषी पोषण के लिए जो आवश्यक है ना वह सभी आवश्यक है, सूर्य प्रकाश, कार्बन डाइऑक्साइड, क्लोरोफिल, ठीक है, ये सभी चाहिए स्वपोषी पोषण के लिए, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको बहुत ही अच्छे तरीका से समझ में आ रहा होगा। समझ में आ रहा हो तो अभी लाइक करिए, समझ में ना आ रहा हो तो डिसलाइक करिए ना मेरे दोस्तों। आठ नंबर क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण में ऑक्सीजन बाहर निकलता है कहाँ से? तो जल से। प्रकाश संश्लेषण में ऑक्सीजन जो बाहर निकलता है ना वह जल से निकलता है। जल गर्म होगा तभी तो ऑक्सीजन बाहर आ पाएगा, ठीक है। ये आपका एक जनरली टॉपिक, मतलब जनरली साइंटिफिक लगा सकते हैं आप सामान्य रूप से। नौवां नंबर क्वेश्चन है, मैग्नीशियम पाया जाता है तो क्लोरोफिल में। क्लोरोफिल के कारण पत्ती का रंग हरा होता है और क्लोरोफिल में मैग्नीशियम पाया जाता है, ठीक है। दस नंबर क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से दिया गया है, विश्राम अवस्था में मनुष्य का हृदय एक मिनट में धड़कता है, लगभग बहत्तर बार धड़कता है। एक मिनट में मनुष्य का जो हृदय होता है ना वह बहत्तर बार धड़कता है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन दिया गया है, पौधों में जाइलम द्वारा पदार्थों का स्थानांतरण होता है। पौधों में जाइलम द्वारा पदार्थों का स्थानांतरण होता है ऊपर की ओर। पौधों में जाइलम द्वारा पदार्थों का स्थानांतरण ऊपर की ओर और फ्लोएम द्वारा ऊपर नीचे दोनों होता है। याद रखिए दोस्तों, जाइलम द्वारा जाइलम द्वारा ऊपर से ऊपर की ओर यानी नीचे से ऊपर की ओर और फ्लोएम द्वारा ऊपर नीचे दोनों होता है। बारह नंबर क्वेश्चन है, मनुष्य में मुख्य उत्सर्जी जो अंग है ना, मनुष्य में उत्सर्जी मुख्य उत्सर्जी अंग है ब्रिक ब्रिक ब्रिक, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, नेफ्रॉन भी कहते हैं इसको। जी हाँ, क्वेश्चन नंबर तेरह दिया गया है, वृक्क की क्रियात्मक इकाई है। वृक्क की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई को नेफ्रॉन कहते हैं, नेफ्रॉन, नेफ्रॉन कहते हैं दोस्तों। नेफ्रॉन बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपको कई बार एग्जाम में जो है ना 2013 के क्वेश्चन बैंक में आपको इस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं कि नेफ्रॉन का सचित्र वर्णन करें। तो मैंने दोस्तों नेफ्रॉन के बारे में जो है ना बहुत ही खास वीडियो बनाई है, अगर आप उसको देख लेते हैं ना तो नेफ्रॉन से संबंधित आपको कभी रटना नहीं पड़ेगा। बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो है। यूट्यूब के सर्च बारे में जाइए और लिखिए नेफ्रॉन बाय Suraj Sir, आपको मेरा वीडियो मिल जाएगा, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए आपको नेफ्रॉन का टॉपिक मिल जाएगा, Science वाले टॉपिक में देख लीजिएगा। चौदह नंबर क्वेश्चन है, विभिन्न क्रियाओं के फलस्वरूप हानिकारक पदार्थों को शरीर से बाहर निकालने वाला तंत्र है उत्सर्जन तंत्र है। विभिन्न क्रियाओं, क्रियाओं के फलस्वरूप हानिकारक पदार्थों को शरीर से बाहर निकालने वाला उत्सर्जन तंत्र है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन दिया गया है, हरे पौधों में पोषण की विधि स्वपोषण है, स्वपोषी पोषण है दोस्तों। हरे पौधों में, हरे पौधों में पोषण की जो विधि है ना वह स्वपोषण है। बढ़ते हम लोग क्वेश्चन नंबर सोलह की ओर। सोलह नंबर क्वेश्चन दिया गया है, पौधों में रसारोहण होता है किसके द्वारा? फ्लोएम के द्वारा। पौधों में, पौधों में रसारोहण होता है किसके द्वारा? फ्लोएम के द्वारा। फ्लोएम के द्वारा ही पत्ती में ऊपर नीचे जल का वहन होता है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया का एक उत्पादक है ग्लूकोज। ग्लूकोज लिखा गया है, थोड़ा सा मिस्टेक है, आप लोग कॉम्प्रोमाइज कर लीजिएगा, ग्लूकोज होगा। अठारह नंबर क्वेश्चन दिया गया है, मानव हृदय में पाए जाते हैं चार कोष। चार कोष पाए जाते हैं मानव में, चार कोष्ठ भी पाए जाते हैं, ऐसे भी आप बोल सकते हैं। हृदय का जो रूप होता है, आकार होता है, वह त्रिकोणा होता है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कार्बन के स्वांगीकरण के लिए ऊर्जा स्रोत है सूर्य का प्रकाश। सूर्य का प्रकाश। Pdf लेने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, टेलीग्राम का लिंक है, उसको ज्वाइन कर लेना है और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। मस्तिष्क से विभिन्न सूचनाएं किस रूप में संचित होती है? तो उद्दीपन के द्वारा। किसके द्वारा? उद्दीपन के द्वारा। किसके द्वारा? उद्दीपन के द्वारा। इक्कीस नंबर क्वेश्चन मैंने अभी आपको बता दिया था, वृक्क के संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई को जो है ना नेफ्रॉन कहा जाता है। बाईस नंबर क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से दिया गया है, इंसुलिन नामक हार्मोन की कमी से कौन सा रोग उत्पन्न होता है? इंसुलिन नामक हार्मोन की कमी से कौन सा रोग उत्पन्न होता है? तो मधुमेह। कौन सा रोग उत्पन्न होता है? मधुमेह। आपको मैंने अभी अभी बताया था इस वीडियो में, इसलिए इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिए। कभी मैं, कभी भी किसी भी वक्त मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को बता देता हूँ आपके क्वेश्चन को देखते हुए। इंसुलिन की कमी से जो रोग होता है ना वह मधुमेह होता है, जिसे डायबिटीज, जिसे चीनी बीमारी कहते हैं। तेरह तेईस नंबर क्वेश्चन दिया गया है, वाष्पोत्सर्जन कैसी प्रक्रिया है? तो भौतिक प्रक्रिया है। दोस्तों एक सीरीज में यानी कि एक पार्ट में मैं मैक्सिमम क्वेश्चन लगभग 25 से 30 क्वेश्चन कराने का कोशिश करता हूं, ताकि काफ़ी कम समय में आप लोगों की तैयारी अच्छी से अच्छी तरीका से हो जाए। और Pdf तो बिल्कुल फ्री में दे रहा हूं, जिससे कि आपको सहूलियत हो पढ़ने में।
चौबीस नंबर क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से दिया गया है, पादप में फ्लोएम संवाहक होता है भोजन के द्वारा। पादप में, पादप माने पौधा, फ्लोएम संवाहक होता है भोजन के द्वारा, यानी किसके द्वारा? भोजन के द्वारा। पच्चीस नंबर क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है, लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? टाइलिन। टाइलिन भी कह सकते हैं या टाइलिन भी कह सकते हैं। लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? लार क्या होता है, यानी कि मान लीजिए हम लोगों का जो एक प्रकार का एक रफ यूज कर रहे हैं, थूक जो होता है ना, करते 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 लार आ जाता है मुंह में, बोलते ही बोलते लार आ जाता है, उसमें टाइलिन पाया जाता है दोस्तों। लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? टाइलिन। छब्बीस नंबर क्वेश्चन दिया गया है, अग्न्यासिक रस में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? अग्न्यासिक रस में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? इमाइलेज एवं माल्टेस। इमाइलेज एवं माल्टेस, इमाइलेज एवं माल्टेस पाया जाता है। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से दिया गया, भोजन का मुख्य रूप से अवशोषक होता है। भोजन का मुख्य रूप से अवशोषक होता है इलियम के द्वारा। किसके द्वारा? इलियम के द्वारा। किसके द्वारा? इलियम के द्वारा। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, सांस लेने में या लेने या छोड़ने को हम लोग क्या कहते हैं? सांस लेने या छोड़ने, सांस लेने या छोड़ने को हम लोग श्वासोच्छ्वास कहते हैं, श्वासोच्छ्वास कहते हैं दोस्तों। सांस लेने या छोड़ने को श्वासोच्छ्वास कहते हैं। उनतीस नंबर क्वेश्चन है, श्वसन की क्रिया के बाद निर्माण होता है ऊर्जा। यहाँ क्या लिखेगा? इस तरह से ऊर्जा। श्वसन, श्वसन की क्रिया के बाद ऊर्जा का निर्माण होता है। श्वसन की क्रिया के बाद ऊर्जा का निर्माण होता है। तीस नंबर क्वेश्चन है, श्वसन क्रिया के बाद निर्माण होता है ऊर्जा का, हो ही गया, ठीक है। यानी कि आप लोगों को लगभग लगभग उनतीस और तीस दोनों सेम क्वेश्चन था, रिपीटेड हो गया था। इकतीस नंबर क्वेश्चन दिया गया है, एक स्वच्छ मनुष्य में प्रकुंचन एवं अनुशिथिलन दाब अर्थात बीपी होता है एक सौ बीस बट्टा अस्सी, यानी नीचे में छोटा ऊपर में बड़ा, ऐसा याद रखिए। जैसे आसमान बड़ा है और धरती छोटा है, इस तरह से भी आप याद रख सकते हैं। नहीं तो आपके सामने जब इस तरह का चार ऑप्शन आ जाएगा ना, तो आप वहाँ पे कंफ्यूज हो जाएंगे। तो आसमान क्या है? धरती से बड़ा है, इसलिए ऊपर वाला बड़ा नीचे वाला छोटा, लेकिन एक सौ बीस अस्सी याद रखिए, ठीक है। बत्तीस नंबर क्वेश्चन दिया गया है, तंत्रिका तंतु की उत्पत्ति किस प्राथमिक ऊतक द्वारा होता है? तो इंडोडर्म के द्वारा। किसके द्वारा? इंडोडर्म के द्वारा। एक बार फिर से बोलिए, तंत्रिका तंतु की उत्पत्ति किस प्राथमिक ऊतक द्वारा होता है? इंडोडर्म के द्वारा। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, पादक में, यहाँ पादप होना चाहिए, पादप में जाइलम उत्तरदायी है तो जल का वहन, जल का वहन, जल का वहन, पादप में, पादप में, पादप में जल जाइलम उत्तरदायी है जल का वहन, जल का वहन। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, नहीं पसंद आए तो डिसलाइक ठोक के चले जाइएगा। चलिए चौंतीस नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इसका Pdf आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक है, उसको ज्वाइन कर लीजिए, आपको मिल जाएगा। प्रकाश संश्लेषी अंगक है किसका? किसका? पत्ती का, पत्ती का।
यानी पत्ती है प्रकाश संश्लेषी अंगक। कोशिका झिल्ली किस प्रकार की झिल्ली है? अर्धपारगम्य झिल्ली है। ये क्लास नाइन्थ में भी इस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं। कोशिका झिल्ली किस प्रकार की झिल्ली है? अर्धपारगम्य झिल्ली है। कोशिका झिल्ली किस प्रकार की झिल्ली? अर्धपारगम्य झिल्ली है दोस्तों। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इष्ट किस वर्ग का एक कोशिका जीव है? इष्ट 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 तो कवक। किसका? कवक का। कवक का। इष्ट किस वर्ग का एक कोशिकीय जीव है? तो कवक वर्ग का एक कोशिकीय जीव है। सैंतीस नंबर क्वेश्चन दिया गया है, दही के जमने में कौन सी क्रिया होती है? तो किण्वन, किण्वन, किण्वन। दही के जमने में कौन सी क्रिया होती है? तो किण्वन क्रिया होती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक एक क्वेश्चन को मैंने सेलेक्ट किया है आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, आहार नाल का सबसे लंबा भाग होता है छोटी आंत। आप कहेंगे कि सारे वीडियो में तो आप 25 से 30 क्वेश्चन बताते हैं, लेकिन इसमें इतना ज़्यादा क्यों? तो दोस्तों बनाते बनाते जो है ना कुछ और क्वेश्चन हमको मिल गए थे, इसलिए सोचे बना ही देते हैं। ठीक है, चलिए उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, कोशिका का कोशिका का ऊर्जा मुद्रा के रूप में किसे माना जाता है? एटीपी को। और एटीपी का पूरा नाम है adenosine triphosphate. Adenosine triphosphate. ATP का पूरा नाम क्या है? Adenosine triphosphate. चालीस नंबर क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से दिए गए हैं, पत्तियों में गैस का आदान प्रदान होता है रंध्रों के द्वारा। अगर रंध्र ऑप्शन में ना दिया रहे तो विसरण के द्वारा, रंध्र दिया रहे तो रंध्र के द्वारा, लेकिन पत्तियों में गैसों का आदान प्रदान रंध्रों के द्वारा, अगर रंध्र ऑप्शन में ना हो तो किसके द्वारा? विसरण के द्वारा। किसके द्वारा? विसरण के द्वारा। बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट पॉइंट्स की ओर। नेक्स्ट पॉइंट आपका ये दिया गया है, Pdf लेने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं और टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर ले, आपको Pdf मिल जाएगा। आप चाहे तो आप हमें इंस्टाग्राम आईडी पे भी फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि वहां पे मैं शिक्षा से संबंधित जानकारी को अप टू डेट करते रहता हूं। जब भी कोई ऑफिशियल वेबसाइट की जानकारी आती है तो घर बैठे आपको जानकारी मिल जाती है इंस्टाग्राम आईडी के माध्यम से, तो वहाँ पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक करना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को दबाना मत भूलना। और कल सुबह छः बजे हमारा वीडियो को देखना मत भूलिएगा। रोजाना आपको सुबह में छः बजे मैथ का जो है ना चैप्टर वाइज क्वेश्चन आपको मिलेगा, किस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं और उतना ही बताऊंगा। अगर उस वीडियो को देख लेते हैं तो वो चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आपका मैथ में कहीं टेंशन नहीं होगा। आप जानते हैं कि पंद्रह चैप्टर है मैथ में और किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव क्वेश्चन में, मैं वहाँ पे डिस्कशन करूँगा और उसका भी Pdf मैं आप लोगों को फ्री में दूंगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। इस वीडियो को इतना ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि सारे स्टूडेंट कल सुबह छः बजे में इस वीडियो को देख पाएँ। Thanks for watching this video and take care, good bye. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।